नमस्कार दोस्तों, आपका एक बार फिर से स्वागत है। दोस्तों, आज मैं जो स्ट्रेटजी आपको देने वाला हूँ ये बहुत ही ज़बरदस्त स्ट्रेटजी है और ये स्ट्रेटजी अगर इसके सारे नियम कायदों को आप ठीक से मानेंगे और डिसिप्लिन में रहेंगे तो सफल ट्रेडर बना करके ही छोड़ेगी। बिल्कुल क्लियर कट सिग्नल होता है इसका, पूरा का पूरा मोमेंटम आप राइड कर सकेंगे बिना किसी झिझक के, कोई मोमेंटम आपसे छूटेगा नहीं और साइडवे में आपको एंट्री मिलेगी नहीं। तो ये याद रखिए कि इसके सिग्नल्स जब भी आपको मिलेंगे हाई मोमेंटम में मिलेंगे और पूरा का पूरा मोमेंटम आप राइड करेंगे बिना किसी भय के या बाधा के। देखिए होता क्या है कि हम लोग जब ट्रेड लेते हैं तो इनिशियल में थोड़ा सा लॉस दिखाता है, तो वो देखते देखते लॉस में टिके रहने की हम लोगों की आदत पड़ जाती है। तो लॉस में हम लोग बड़े पेशेंस के साथ में टिके रहते हैं कि शायद प्राइस यहाँ से घूमेगा, यहाँ से घूम जाएगा, अच्छा यहाँ से तो घूम ही जाएगा, ये नीचे सपोर्ट है यहाँ से घूमेगा, लेकिन प्राइस घूमता नहीं है और हमारे अगेंस्ट में ही जाते रहता है। लेकिन जब हम प्रॉफिट के पोजीशन में होते हैं तो थोड़ा सा प्रॉफिट देख करके हमारी सांस फूलने लगती है, खास करके मेरी तो ज़रूर फूलने लगती है। जहां हमारा प्रॉफिट 2000 क्रॉस किया पर लॉट, वहां समझ लीजिए मेरी सांस अटक जाती है कि कहीं प्राइस घूम जाए और मेरा जो बना बनाया प्रॉफिट है वो निकल जाए। इस पोजीशन से बचने के लिए हम लोग करते क्या हैं, ट्रेलिंग स्टॉप लॉस लगाते हैं ताकि जो प्रॉफिट आ गया है अगर प्राइस नीचे घूमे भी तो पूरा का पूरा प्रॉफिट न जाए। ठीक है, ये प्रोसेस ज़्यादा सेफ है और ज़्यादा टाइम आपको प्रॉफिट दिलाती है। लेकिन इसमें धक्का कब लगता है कि जब प्रॉफिट हल्का से नीचे आई, आपका एसएल हिट किया और उसके बाद फिर ऊपर चली गई। ट्रेलिंग स्टॉप लॉस में ऐसा काफ़ी ज़्यादा होता है और अगर आप स्टॉप लॉस ट्रेल नहीं करेंगे तो प्राइस थोड़ा सा ऊपर जा करके और नीचे जहां आपका एसएल है वहां हिट करेगा। लेकिन इस स्ट्रेटजी की खासियत क्या है कि आपको पूरा कॉन्फिडेंस रहेगा कि भाई हमको अभी नहीं निकलना है। प्राइस अगर थोड़ा बहुत रिट्रेसमेंट दिया भी तो भी आपको कोई डर नहीं लगेगा कि हमको अभी निकल जाना है या प्राइस घूम जाएगा तो हमारा नुकसान हो जाएगा, ऐसा कुछ भी नहीं होगा। तो ये सब होगा कैसे, चलिए ये मैं आपको ज़रा सा दिखाता हूँ। तो पहले हम लोग इसके कुछ कारनामे देखेंगे, एंट्री एग्जिट कैसे किया जाता है वो समझेंगे और उसके बाद इंडिकेटर कैसे लगाएंगे उस पर चर्चा करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। और उसके पहले गुजारिश ये है कि अगर वीडियो पसंद आए तो इसको लाइक कीजिए, दोस्तों में शेयर कीजिए ताकि उनको भी इसका बेनिफिट मिल सके। अगर आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब भी कर दीजिए ताकि आगे आने वाली स्ट्रेटजीज़ और एनालिसिस के वीडियोज़ आपको मिलते रहें। तो देखिए ऊपर में आपको तीन स्ट्रक्चर दिखाई दे रहे होंगे। एक लाल लाइन है मूविंग एवरेज की तरह से, एक कैंडलस्टिक चार्ट है जिसमें हरे और लाल रंग की कैंडल्स हैं, और उसके बाद एक ब्लू लाइन है जो कि कैंडल और इस लाल लाइन के ऊपर नीचे ऊपर नीचे हो रही है। तो यहाँ पे ये याद रखिएगा कि ये जो ब्लू लाइन है ये आपका प्राइस चार्ट है और हमने इसमें क्या किया है, लाइन चार्ट के रूप में प्राइस को लिया है। यानी कि प्राइस जो है ये कैंडलस्टिक चार्ट में ना होकर के लाइन चार्ट के ऊपर में है। और जो कैंडल है वो हमने लीनियर रिग्रेशन कैंडल को लिया है और ये जो लाइन है ये लीनियर रिग्रेशन लाइन है, लाल वाली।
तो अपने आप में ही ये काफ़ी ज़बरदस्त है। एक सिंपल सी बात है कि जब प्राइस बुलिश होगा तो ये ब्लू लाइन यानी कि प्राइस की लाइन जो है ये लीनियर रिग्रेशन कैंडल के ऊपर रहेगी और कैंडल जो है ये रेड लाइन के ऊपर रहेगी। तो दो कंफर्मेशन आपको यहीं पर हो गया। और जब ट्रेंड बियरिश रहेगा तो पहली बात तो यह है कि लीनियर रिग्रेशन कैंडल इस लाल लाइन के नीचे रहेगी और प्राइस जो है ये उसके भी नीचे रहेगी। तो अब आपको डिसीजन लेने में कोई दिक्कत नहीं होगी, ये समझने में कोई दिक्कत नहीं होगी कि प्राइस बुलिश है या बियरिश है। Linear regression candle green, price जो है linear regression line linear regression candle के ऊपर में रहेगा तो समझिए कि बुलिश पैटर्न है। और इसका अपोजिट होता है, यानी कि कैंडल जो है लीनियर रिग्रेशन की ये रेड लाइन के नीचे हो और प्राइस जो है लीनियर रिग्रेशन कैंडल के नीचे हो तो वो बियरिश ट्रेंड है। 80% काम तो आपका यहीं पे हो जाता है। आपको ट्रेंड का बिल्कुल सटीक टाइम, आपको ट्रेंड की बिल्कुल सटीक जानकारी मिलती है और ट्रेंड चेंज का भी बिल्कुल टाइमली इन्फॉर्मेशन मिल जाता है। अब जैसे देखिए यहाँ पे प्राइस जो है एक करेक्शन में था, करेक्शन में जब प्राइस था तो देखिए क्या लक्षण है, लीनियर रिग्रेशन कैंडल की बॉडी छोटी-छोटी बन रही है, इसके विक्स काफ़ी बड़े-बड़े बन रहे हैं, जो कि दर्शा रहा है कि प्राइस में मोमेंटम नहीं है। और इसमें प्राइस कभी लीनियर रिग्रेशन लाइन के ऊपर जा रहा है, कभी नीचे आ रहा है। उसके बाद देखिए अचानक से लीनियर रिग्रेशन की बड़ी-बड़ी कैंडल्स बनना शुरू हुई, प्राइस लीनियर रिग्रेशन लाइन के ऊपर गया और लीनियर रिग्रेशन कैंडल के ऊपर गया, आपकी यहाँ पे एंट्री। और जब तक प्राइस लीनियर रिग्रेशन कैंडल के ऊपर है तब तक आपकी एंट्री बनी रहेगी, और जैसे ही प्राइस लीनियर रिग्रेशन कैंडल के नीचे आया वहाँ पे आपका एग्जिट। तो जब तक पूरा का पूरा इंटैक्ट मोमेंटम है, हाई मोमेंटम है, तब तक आप जो है ट्रेंड में बने रहे। और जैसे ही मोमेंटम डाउन हुआ, प्राइस रिग्रेशन कैंडल के नीचे आया, आपका ट्रेड से एग्जिट। तो ये टेक्निक आपके scalping के लिए बहुत बेहतरीन है। आप छोटे-छोटे प्राइस मूवमेंट पे बहुत अच्छा प्रॉफिट अर्न कर सकते हैं, क्योंकि आपको प्राइस का ups and downs timely information मिल जाता है और आपको ये भी पता रहता है कि कब तक मोमेंटम अच्छा रहेगा, कब मोमेंटम खराब होगा, हमको कहाँ एंटर करना है और कहाँ एग्जिट कर जाना है। इसमें ये याद रखिएगा कि ये ब्लू लाइन ही प्राइस है, ये कैंडल प्राइस नहीं है। कैंडल जो है ये लीनियर रिग्रेशन कैंडल है, ये आपको ट्रेंड और मोमेंटम बताएगा। अब जैसे यहाँ पे देखिए हाई मोमेंटम है, लीनियर रिग्रेशन की कैंडल जो है काफ़ी लंबी लंबी बन रही है, इनकी विक्स काफ़ी छोटी छोटी है। और इस जगह पे देखिए मोमेंटम कम हुआ, लीनियर रिग्रेशन की कैंडल्स की बॉडी छोटी हो गई, विक्स बड़ी हो गई। लेकिन अगर आप scalping कर रहे हैं तो आपको उतना वेट करने की जरूरत ही नहीं है। प्राइस लीनियर रिग्रेशन कैंडल के नीचे आया, आप एग्जिट मारिए, काम खत्म। उसी तरह से यहाँ देखिए ट्रेंड घूमा, प्राइस जो है लीनियर रिग्रेशन लाइन के ऊपर गया और कैंडल के भी ऊपर गया, कैंडल का कलर ग्रीन, आपकी एंट्री। और जब तक प्राइस लीनियर रिग्रेशन कैंडल के ऊपर है तब तक आप बने रहिए, जैसे ही प्राइस लीनियर रिग्रेशन कैंडल के नीचे आता है आप एग्जिट मार दीजिए। तो इस तरह से बिल्कुल बॉटम में मोमेंटम के आप एंट्री लीजिएगा और टॉप में मोमेंटम के आप निकल जाइएगा। उसी तरह से यहाँ देखिए दोबारा प्राइस में एक अप मूव आया, अगेन सेम चीज़ें वही हुई, प्राइस जो है लीनियर रिग्रेशन लाइन और कैंडल के ऊपर गया, आपकी एंट्री, और जैसे ही प्राइस लीनियर रिग्रेशन कैंडल के नीचे आया आपका एग्जिट। उसके बाद ट्रेंड घुमा, प्राइस जो है लीनियर रिग्रेशन कैंडल के नीचे गया, लीनियर रिग्रेशन लाइन के भी नीचे गया, आपकी एंट्री। और कहाँ तक एंट्री? जहाँ तक ये कैंडल के नीचे है। कैंडल बड़ी बड़ी बन रही हैं, प्राइस उसके नीचे है, वहाँ तक आपकी एंट्री रहेगी, आपका ट्रेड चलेगा। और जैसे ही प्राइस लीनियर रिग्रेशन कैंडल के नीचे आया, आप एग्जिट मार दीजिए, आप मैक्सिमम बेनिफिट में निकल जाएंगे। और ऐसा एक बार नहीं, आपको जितनी बार रिपीटेशन देखना हो आप देख लीजिए। तो scalping में ज़बरदस्त मोमेंटम ये आपको पकड़ करके देगा और आपसे गलतियां होने की उम्मीद काफ़ी कम रहेगी। लेकिन इसमें कुछ ड्रॉबैक्स हैं। क्या ड्रॉबैक्स हैं? जब मार्केट चॉपी होता है तब इसके सिग्नल्स थोड़ा गड़बड़ होते हैं। अब जैसे यहाँ देखिए, प्राइस लीनियर रिग्रेशन कैंडल और लाइन के नीचे आया, आपने एंट्री ले लिया। एंट्री लेने के बाद प्राइस कैंडल के ऊपर गया, आप एग्जिट कर गए। फिर नीचे आया, फिर आप एंट्री लिए, फिर ऊपर गया, फिर एग्जिट कर गए, फिर नीचे आया, फिर आपने एंट्री लिया, फिर ऊपर गया, फिर आप एग्जिट कर गए। तो समझ लीजिए कि चार बार आपने इस उम्मीद से एंट्री लिया कि हमको अच्छा मोमेंटम मिलेगा, लेकिन मोमेंटम नहीं मिला क्योंकि मार्केट साइडवे था। हालांकि देखिए, जब प्राइस कैंडल और लीनियर रिग्रेशन लाइन के नीचे आएगा और आप उसके अनुसार एंट्री लेंगे तो आपको कुछ ना कुछ दे के ही जाएगा, आपका नुकसान नहीं होगा। लेकिन क्या है कि आपका भी टाइम ख़राब होगा और आपको टेंशन भी रहेगा कि हमने ट्रेड लिया, मोमेंटम नहीं है। अगर मान लीजिए वीक के लास्ट में आपने ऐसा ट्रेड लिया तो थीटा आपका पोजीशन गलाते रहेगा। तो ये दिक्कत इसमें है। अब इस दिक्कत को दूर करने का भी उपाय है। क्या उपाय है? वो ज़बरदस्त उपाय है। आप नीचे देखिए, आपको यहाँ पे डबल MACD मिलेगी। डबल MACD माने एक तो अपनी नॉर्मल वाली MACD है बारह छब्बीस वाली, और दूसरे सोर्स MACD है। इसका डिटेल मैं बाद में बताऊंगा। ये समझ लीजिए कि ये जीरो लैग और सुपर सेंसिटिव MACD है। MACD जो बदनाम है अपने लैगिंगनेस के चलते कि भाई देर से सिग्नल देती है, जब अच्छा मोमेंटम आ गया रहता है तब जा कर के सिग्नल मिलता है, और जब प्राइस काफ़ी घूम जाता है तब सिग्नल मिलता है। तो देखिए, बात इतनी गलत भी नहीं है, बात काफ़ी हद तक सही है। कारण यह है कि MACD का जो बुलिश बेयरिश सिग्नल है वो देर से मिलता है, और जब हम लोग ऑप्शन ट्रेडिंग कर रहे होते हैं, खास करके बैंक निफ्टी जो कि काफ़ी वोलेटाइल है, तो उस समय ज़रा सा भी देर होना सिग्नल में हमारे लिए बहुत आफत खड़ी कर सकता है। प्राइस अच्छा खासा घूम गया और हमको सिग्नल ही नहीं मिला, तो इस कमी को भी दूर करना होगा। तो ये जो सोर्स MACD है, ये एक तो ज़ीरो लैग है, और दूसरी बात क्या है, सुपर सेंसिटिव है। जैसे ही प्राइस में थोड़ा सा चेंजेस आया, ये आपको इमीडिएट इन्फॉर्म कर देगा कि कुछ गड़बड़ हो रहा है। और साथ में MACD हमारा जो है काफ़ी फेवरेट इंडिकेटर है, क्योंकि जहाँ पे RSI, CCI, MFI ये सब केवल आपको मोमेंटम बताते हैं, MACD ही एकमात्र ऐसा इंडिकेटर है जो कि आपको ट्रेंड और मोमेंटम दोनों बताता है। तो अब यहाँ पे आप देखिए आपकी जो कन्वेंशनल MACD है वो बिल्कुल कन्वेंशनल ही है, उसमें हमने केवल एक चेंज किया है। सिग्नल लाइन जो 9 पीरियड की रहती है उसको हमने 4 पीरियड का कर दिया है ताकि हमको सिग्नल जल्दी मिले। 9 का पीरियड जो है ये थोड़ा लेट सिग्नल देता है। अब आपको इसका मैं जलवा दिखाता हूँ, और ऐसा जलवा जिसको देख करके आपका भी मन झूम जाएगा। यहाँ पे देखिए कन्वेंशनल MACD 0 लाइन के ऊपर गई और जो सोर्स MACD है इसके भी पहले 0 लाइन के ऊपर गई। दोनों का क्रॉस ओवर देखिए यहाँ पे हुआ था, तो सोर्स MACD 0 लाइन के ऊपर पहुंच गई, समझ लीजिए आपका काम बन गया। तो जैसे ही सोर्स MACD 0 लाइन के ऊपर गई आपकी एंट्री हो गई। और अब यहाँ पे हम स्कैल्पिंग की बात नहीं करेंगे, यहाँ पे फुल मोमेंटम राइड की बात करेंगे। तो आपने ट्रेड में एंट्री कर लिया और आपका ट्रेड कब तक चलेगा? आपका ट्रेड तब तक चलेगा जब तक कि सोर्स MACD कन्वेंशनल MACD से ऊपर है। अब जैसे यहाँ पे देखिए कन्वेंशनल MACD के ऊपर सोर्स MACD है और कहाँ तक ऊपर है, यहाँ तक ऊपर है। और आप मोमेंटम देखिए कितना आया, ये सेंसेक्स का चार्ट है, 5 मिनट की कैंडल है, 67,180 पे आपकी एंट्री और आपको एग्जिट सिग्नल कहाँ मिलेगा, 67,510, यानी कि पूरा का पूरा मोमेंटम आपने राइड किया। और उसके बाद यहाँ पे देखिए डाइवर्जन दिखने लग गया दोनों ही MACD में, तो आपको यहाँ पे ट्रेड छोड़ देना चाहिए। हालांकि अगर आप स्कैल्पर हैं तो आप यहाँ पर भी ट्रेड ले सकते हैं, क्योंकि प्राइस जो है लीनियर रिग्रेशन कैंडल और लाइन दोनों के ही ऊपर है, और जब तक ऊपर है तब तक आप थोड़ा बहुत पॉइंट बना सकते हैं। लेकिन जब आपने इतना बड़ा मोमेंटम राइड कर लिया तो आपको खुजरे पैसे की ज़रूरत क्या है। उसके बाद देखिए पूरा का पूरा मोमेंटम राइड करने के बाद यहाँ आपको एक थोड़ा कंसोलिडेशन मिला और प्राइस रिवर्स गया। अब जब प्राइस रिवर्स गया तो आपको सिग्नल काफ़ी पहले ही मिल गया था ऊपर में। कैसे मिल गया था? प्राइस जो है लीनियर रिग्रेशन कैंडल और लाइन दोनों के ही नीचे यहाँ पे आ गया, और देखिए पहली कैंडल बियरिश होते ही ये कंडीशन आपको मिल गई। लेकिन हमको बियरिश ट्रेड लेना है कि नहीं लेना है? अगर आप स्कैल्पर हैं तो ले लीजिए, आपको थोड़ा बहुत प्रॉफिट हो ही जाएगा। लेकिन अगर आप लंबा मोमेंटम खेलना चाहते हैं तो ऐसे में आप फिर नीचे देखिए, नीचे आपकी समस्या का समाधान मिलेगा। क्या मिलेगा? सोर्स MACD कन्वेंशनल MACD से नीचे गई, कहाँ पे गई? इसी जगह पे चली गई। तो ये आपको एक सिग्नल मिल गया, हाँ भाई प्राइस बियरिश जा रहा। लेकिन क्या आप यहीं पे एंट्री लेंगे? मत लीजिए। आप एंट्री कहाँ लेंगे? जब सोर्स MACD 0 लाइन के नीचे जाए। कहाँ पे गई? इस जगह पे गई। और मोमेंटम कहाँ से शुरू हुआ? यहीं से शुरू हुआ। और यहाँ से लेकर के जब तक सोर्स MACD 0 लाइन के नीचे है और कन्वेंशनल MACD से नीचे है तब तक आप ट्रेड में बने रहिए और पूरा का पूरा निगेटिव मोमेंट भी राइड कीजिए। तो इस तरह से देखिए मोमेंटम और ट्रेंड में जरा सा भी चेंज हुआ, आपको पूरा का पूरा कंफर्मेशन मिला और आपने 67,175 या 180 जो भी है वहाँ से एंट्री लिया और 67,520 तक ट्रेड में बने रहे। आपको कहीं भी कुछ भी डरने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि एक तो प्राइस लीनियर रिग्रेशन लाइन के ऊपर है और दूसरी चीज़ है नीचे सोर्स MACD कन्वेंशनल MACD से काफ़ी ऊपर है। तो जब तक ये ऊपर है तब तक आप ट्रेड में बने रहिए बिना टेंशन के, क्योंकि छोटा मोटा जो करेक्शन होगा, हालांकि ये बताएगा आपको कि करेक्शन हो रहा है, जैसे देखिए यहाँ करेक्शन हुआ है तो आपका सोर्स MACD उसको इंडिकेट किया है, लेकिन चूंकि ये कन्वेंशनल MACD से ऊपर है और कन्वेंशनल MACD बुलिश है तो आपको कोई टेंशन की बात नहीं है, आप बने रहिए। जहाँ पे प्राइस नीचे आना शुरू हुआ, आते ही सोर्स MACD कन्वेंशनल MACD से नीचे चला गया और जहाँ पे ये नीचे गया या टच किया आप वहाँ पे निकल जाइए। तो इस तरह से आपको कोई डर नहीं लगेगा पूरा का पूरा मोमेंटम भी राइड करने में, और प्राइस के हर मोमेंटम का आप पूरी तरह से यूटिलाइजेशन कर सकेंगे। अब जैसे यहाँ पे देखिए प्राइस जो है लीनियर रिग्रेशन लाइन और कैंडल दोनों के ऊपर गया, एक पुल बैक था, यहाँ पे आपने एंट्री लिया। अगर आप स्कैल्पर हैं तो इतने में आप अच्छा खासा प्रॉफिट कमा लेंगे। लेकिन यहाँ देखिए प्राइस नीचे गया और नीचे जाने के बाद थोड़ी देर के बाद अगेन ऊपर आया, तो आप स्कैल्पर हैं तो यहाँ पे अगेन एंट्री ले सकते हैं। लेकिन अगर आप पूरा मोमेंटम राइड करना चाहते हैं तो देखिए आपकी एंट्री कहाँ बनेगी। आपकी एंट्री इस जगह बनेगी जहाँ सोर्स MACD कन्वेंशनल MACD से ऊपर और जीरो लाइन से ऊपर आएगा, और यहाँ से लेकर के आप पूरा का पूरा मोमेंटम राइड कर सकेंगे at the end of day तक। तो देखिए ये नेक्स्ट डे ओपनिंग हुई, ओपनिंग होने के बाद में प्राइस नीचे गिरना शुरू हुआ। अब अगर आप ट्रेड में बने हुए हैं, यहाँ पे सोर्स MACD कन्वेंशनल MACD से ऊपर है तो आप बने रह सकते हैं, लेकिन यहाँ पे फ्रेश एंट्री आप लेंगे क्या? नहीं लेंगे। क्यों नहीं लेंगे? क्योंकि सोर्स MACD बियरिश सिग्नल दे रहा है। तो अगर हम एंट्री लेंगे भी तो कब लेंगे? जब हमको फ्रेश एंट्री सिग्नल मिलेगा। तो इस तरह से चॉपी मार्केट से ये MACD आपको बचा रहा है, ऐसी जगह पे आपको एंट्री लेने से रोक रहा है। एंट्री हमारी कहाँ होगी? हमारी एंट्री यहाँ होगी, क्योंकि दोनों MACD ऑलरेडी जीरो लाइन से ऊपर है और सोर्स MACD कन्वेंशनल MACD से ऊपर इस जगह पे गया, यहाँ पे हमारी एंट्री। तो इस तरह से जो बिल्कुल चॉपी मार्केट है उससे आप बचे रहेंगे और हर मोमेंटम को आप राइट कर सकेंगे। तो इसकी सबसे बड़ी खासियत यही है कि आपको मोमेंटम और ट्रेंड दोनों की परफेक्ट जानकारी लीनियर रिग्रेशन कैंडल और ये MACD देती है। अब ये MACD इतनी परफेक्ट है कि अगर बुलिश ट्रेंड में MACD कन्वेंशनल में बुलिश क्रॉस है और जीरो लाइन से ऊपर है और सोर्स MACD उसके ऊपर है, तो फिर आप बेखटके पूरा का पूरा मोमेंटम राइट कर सकते हैं। उसी तरह से बेरिश ट्रेंड में भी, अब ये बेरिश ट्रेंड है, इसमें देखिए जब तक कि सोर्स MACD कन्वेंशनल के नीचे है और दोनों ही जीरो लाइन के नीचे है, तब तक आपको कहीं नहीं घबराने का है। जब तक सोर्स MACD कन्वेंशनल के नीचे है तब तक आप ट्रेड में बने रहिए और छोटे मोटे पुल बैक से बिल्कुल मत घबराइए, कुछ नहीं होगा, प्राइस नीचे ही जाएगा और जब प्राइस का ऊपर आने का मन रहेगा तो सोर्स MACD ऊपर आ जाएगी। तो इस प्रकार से आप बहुत अच्छे मोमेंटम पे राइड कर सकते हैं और ज़बरदस्त प्रॉफिट बना सकते हैं। निफ्टी में अगर निफ्टी ने डेढ़ सौ दो सौ का मूवमेंट दिया तो उसमें से आप हंड्रेड पॉइंट का मूवमेंट तो कैप्चर कर ही लेंगे। बैंक निफ्टी में यह फिगर आपका दो सौ ढाई सौ तक जाएगा और सेंसेक्स में यह फिगर आपका चार सौ पाँच सौ तक जाएगा। इसमें कहीं भी कोई भी डाउट होने वाला नहीं है। बस आपको यही देखना है कि प्राइस की पोजीशन लीनियर रिग्रेशन कैंडल और लाइन के हिसाब से कहाँ पर है, और दूसरी चीज़ है सोर्स MACD और कन्वेंशनल MACD की लोकेशन और सिचुएशन क्या है। बस आप ट्रेड करते रहिए और प्रॉफिट बनाते रहिए, कहीं कोई दिक्कत होने वाली नहीं है। तो ये तो हो गए इंडिकेटर और उनके जलवे। अब इनको लगाएंगे कैसे और क्या है, चलिए आपको इसके बारे में बताते हैं।
तो सबसे पहले अपने इंडिकेटर्स को हटा देते हैं। ये लीनियर रिग्रेशन कैंडल को हटा दिया और ये जो चार्ट है, चार्ट टाइप को हमने नॉर्मलाइज कर दिया कैंडल्स में। अब ये नॉर्मल कंडीशन है, तो पहली चीज़ तो ये है कि हम चार्ट को लाइन चार्ट में बदल देंगे। तो यहाँ पे आए और जो चार्ट टाइप है इसको अपने चेंज कर दिए लाइन में, तो अब ये लाइन चार्ट हो गया। और उसके बाद हम इंडिकेटर सेक्शन में जाएंगे और यहाँ पे जा कर के क्लिक करेंगे linear regression candle by यूगरवू। ये देखिए लीनियर रिग्रेशन कैंडल लग गई। उसके बाद हम लीनियर रिग्रेशन की सेटिंग में जाएंगे। सेटिंग में पहले इनपुट्स में जाएंगे। इनपुट्स में सिग्नल स्मूथिंग जो है इसको कर देंगे आठ का, और ये जो लेंथ है इसको कर देंगे दस का। और उसके बाद फिर स्टाइल में जाएंगे। स्टाइल में जा कर के इन्होंने जो लाइन है उसको वाइट करके रखा है, इसको हम कर देंगे रेड में और हल्का सा थिकनेस भी बढ़ा देंगे और ओके कर दिया। ये लग गई हमारी linear regression candle, linear regression line और चार्ट। अब इसमें आप सिग्नल लेते जाइए, ट्रेड करते जाइए। और अब आ जाइए नीचे का इंडिकेटर अपने चेंज करते हैं। तो इसको पहले हमने हटा दिया, ये हट गई। अब इसको लगाने के लिए हम इंडिकेटर सेक्शन में चलेंगे। यहाँ इंडिकेटर सेक्शन में टाइप करेंगे MACD मोर। इसका पूरा नाम है MACD X more than MACD। तो इस पर अपने क्लिक करेंगे, MACD X more than MACD by DG TRD। इस पर हमने क्लिक किया, ये MACD लग गई। अब इसमें देखिए MACD डिफ़ॉल्ट सेटिंग में है, इसमें अपने सेटिंग में जाएंगे। पहली बात तो ये जो सिग्नल स्मूथिंग है इसको कर देंगे चार का। और उसके बाद में यहाँ पे देखिए ऑप्शंस दिए हुए हैं, ऐड ट्रेडिशनल MACD, इस पर क्लिक कर दिया क्योंकि हमको ट्रेडिशनल MACD और सोर्स MACD दोनों का कंपैरिजन चाहिए। और ये जो सब सिग्नल साइंस हैं, ये ट्रायंगल, रेक्टेंगल, ये सबको हम ऑफ कर देते हैं, इनकी हमको ज़रूरत नहीं है। बाकी सारा ठीक है और इसको हम ओके कर देते हैं। ये लग गई। अब देखिए इस MACD की आपको खासियत बता दें, ये ऐसा कैसे सिग्नल देती है, सोर्स MACD क्या है। तो कन्वेंशनल MACD में क्या होता है, ये दो मूविंग एवरेज के क्रॉसओवर बेसिस पे काम करती है। डिफॉल्ट सेटिंग बारह छब्बीस की है, तो बारह का मूविंग एवरेज और छब्बीस के मूविंग एवरेज के डिफरेंस को ये मेजर करके MACD लाइन बनाती है। और सोर्स MACD क्या करता है, सोर्स MACD जो करंट सोर्स है, जैसे यहाँ पर हमारा सोर्स क्या है, प्राइस है, तो जो करंट प्राइस है और मूविंग एवरेज है उसके डिफरेंस को भी मेजर करती है और साथ में वॉल्यूम को भी कंसीडर करती है। तो इसीलिए इसकी सेंसिटिविटी, इसकी एक्यूरेसी काफ़ी ज़्यादा है और लैगिंगनेस लगभग जीरो है। हंड्रेड परसेंट जीरो नहीं है लेकिन लगभग जीरो है, इसीलिए ये इतने बेहतरीन सिग्नल्स देती है। तो अब हमको linear regression candle, linear regression line, price और ये दोनों MACD, इनको मिला करके ट्रेडिंग सिग्नल जनरेट करना है, ट्रेडिंग डिसीजंस लेना है और 99.99% टाइम्स आपका ट्रेडिंग डिसीजन सही होगा। ट्रेड लेते समय हिचकिचाएंगे नहीं, पूरा का पूरा मोमेंटम राइड करने में प्रॉफिट आपका कितना भी बढ़ता रहे आपकी सांस नहीं फूलेगी। प्राइस में छोटा मोटा करेक्शन आएगा तो उसमें आप घबराएंगे नहीं और गलत ट्रेड में आपकी एंट्री 99% अवॉइड हो जाएगी। 100% एलिमिनेशन हम नहीं बोल सकते हैं क्योंकि उसके लिए आपके अंदर कुछ और भी फैक्टर्स चाहिए, अपना डिसिप्लिन चाहिए, थोड़ा रिस्क मैनेजमेंट चाहिए, थोड़ा सा इमोशंस को कंट्रोल कर सकें तो और भी अच्छा है, और ज़रा सा सपोर्ट रेजिस्टेंस और पैटर्न वगैरह का नॉलेज रहे तो वो और भी अच्छा है। लेकिन अगर आप कुछ भी नहीं जानते हैं, केवल इसी के बेसिस पे ट्रेड ले रहे हैं, तो भी आपका 90% से ज़्यादा गलत ट्रेड अवॉइड हो जाएंगे। तो इसको पेपर ट्रेड कीजिए दोस्तों, और कई दफ़े इसको टेस्ट करके आप देखिए आपको कैसी लगती है। आपको पेपर ट्रेडिंग में सेटिस्फैक्ट्री लगे तो रियल ट्रेड में पहले एक आध लॉट लेकर के ट्राई कीजिए, उसमें अगर आपको बेनिफिशियल लगे तो फिर आप इसका यूज़ जो है अपने ट्रेडिंग में कर सकते हैं। और साथ में मैं ये भी एडवाइस देना चाहूँगा कि अगर आप किसी स्ट्रेटजी से ट्रेड कर रहे हैं, मैंने पहले भी बहुत सारी स्ट्रेटजियाँ दी हैं, उसमें अगर आपको अच्छी प्रॉफिट हो रही है तो फिर बार बार स्ट्रेटजी बदलने की ज़रूरत नहीं है। लेकिन अगर आपको किसी कारण से प्रॉफिट नहीं हो पा रहा है तो आप इसको जो है ट्राई ज़रूर कीजिएगा और आशा करते हैं कि इसमें आपको काफ़ी अच्छी प्रॉफिट होगी। तो कैसी लगी स्ट्रेटजी ये ज़रा बताइएगा कमेंट करके। पेपर ट्रेडिंग में आपका क्या रिजल्ट आ रहा है वो भी बताइएगा। कोई कमी, आपको कोई दिक्कत असुविधा महसूस होती है तो उसको भी बताइएगा, मैं समाधान देने की कोशिश करूंगा। और जब आप इस स्ट्रेटजी से रियल ट्रेड ले रहे हैं तो आपको प्रॉफिट कैसा हो रहा है वो भी बताइएगा। तो सारा वीडियो अगर पसंद आया, हमारी रिसर्च पसंद आई, तो भाई वीडियो में एक लाइक तो बनता है। इसको दोस्तों में भी शेयर कीजिए ताकि उनको भी फ़ायदा मिल सके। और अगर आपने चैनल नहीं अभी तक सब्सक्राइब किए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब भी करिए ताकि आपको आगे भी ऐसे वीडियोस के नोटिफिकेशंस मिलते रहें। इसके अलावा मैं डेली एनालिसिस पोस्ट करता हूं, उसके भी नोटिफिकेशंस मिलते रहें। तो ठीक है दोस्तों, मिलते हैं फिर अगले वीडियो में। तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।